नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, uttar pradesh की कुछ सीटें ऐसी हैं जिनकी चर्चाएं चारों तरफ हो रही हैं, या फिर यूं कहें कि यूपी की हॉट सीटों को लेकर एक नई बहस छिड़ी हुई है। इनमें से एक सीट है मिर्जापुर। पूर्वांचल की राजनीति में इन दिनों मिर्जापुर सीट को लेकर हलचल काफी तेज होती दिखाई दे रही है। दोस्तों, एक तरफ इस सीट पर पल्लवी पटेल ने प्रेस नोट जारी करके दावा ठोक दिया है, तो वहीं दूसरी ओर अखिलेश यादव ने इस सीट से प्रत्याशी उतार दिया है। लेकिन अभी मौजूदा स्थिति की अगर हम बात करते हैं तो मिर्जापुर लोकसभा सीट से केवल Anupriya Patel और सपा की तरफ से उतारे गए प्रत्याशी राजेंद्र एस बिंद के बीच ही मुख्य मुकाबला देखा जा रहा है। हालांकि दोस्तों, अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मीडिया से बात करते हुए ये बात कह दी कि पल्लवी पटेल यानी कि अपना दल कमेरावादी के साथ उनका गठबंधन 22 के चुनाव में था, 24 के चुनाव में अब नहीं है, तो यानी कि गठबंधन नहीं है, गठबंधन टूट गया है। अब इस पर पल्लवी पटेल की तरफ से क्या फैसला लिया जाता है ये अभी समय के गर्भ में है। अब दोस्तों, सवाल यहां पर यह उठता है कि आखिर कौन है राजेंद्र एस बिंद और राजेंद्र एस बिंद का राजनीतिक सफर क्या रहा है। और सबसे बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि मिर्जापुर लोकसभा सीट से राजेंद्र एस बिंद Anupriya Patel को कितनी टक्कर दे पाएंगे। samajwadi party के उम्मीदवार राजेंद्र एस बिंद भदोही जिले के ज्ञानपुर के रहने वाले हैं और दोस्तों राजेंद्र एस बिंद का मुंबई में कारोबार है। इससे पहले वो भदोही क्षेत्र की राजनीति में सक्रिय थे। दोस्तों, साल 2019 का लोकसभा चुनाव आपको याद होगा। उस चुनाव में यानी कि 2019 के लोकसभा चुनाव में राजेंद्र एस बिंद भदोही से चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन ये सीट samajwadi party और बीएसपी के गठबंधन में बीएसपी के खाते में चली गई थी। और अगर इस बार की बात करें तो भदोही की सीट अखिलेश यादव ने टीएमसी के खाते में दे दी है, यानी कि ममता बनर्जी को दे दी है, जहां से ललितेश पति त्रिपाठी चुनाव लड़ते हुए दिखाई देंगे। ऐसी स्थिति में, ऐसे हालात में अखिलेश यादव ने बिंद को मिर्जापुर से लड़ाने का फैसला किया है। जी हां दोस्तों, कहा तो यह भी जा रहा है कि अगर अपना दल कमेरावादी मिर्जापुर से सीट से दावा नहीं ठोकती तो अखिलेश यादव कुछ दिनों बाद अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करते, लेकिन जैसे ही कमेरावादी अपना दल कमेरावादी की तरफ से प्रेस नोट जारी कर दिया गया, तीन सीटों का जिक्र किया गया, उसमें एक मिर्जापुर थी, उसके कुछ ही घंटे बाद samajwadi party की तरफ से लिस्ट जारी कर दी जाती है कि मिर्जापुर से ये चुनाव लड़ेंगे। और अब बात करते हैं दोस्तों Anupriya Patel की। इस बार दोस्तों कहा जा रहा है कि अगर इस बार Anupriya Patel चुनाव जीत जाती हैं तो वो एक इतिहास बना सकती हैं। दोस्तों, मिर्जापुर लोकसभा सीट से कोई भी अभी तक तीसरी बार सांसद नहीं बना है।
2024 लोकसभा चुनाव में anupriyapatel की राह में सबसे बड़ा रोड़ा samajwadi party साबित हो सकती है। दोस्तों, आइए अब एक नजर डाल लेते हैं मिर्जापुर के जातीय समीकरण पर। 2011 की जनगणना के मुताबिक दोस्तों मिर्जापुर की जनसंख्या करीब 25 लाख है और यहां पिछड़े और सामान्य वर्ग की जातियों की बात करें तो वो बहुसंख्यक हैं। 2011 में अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों की संख्या 6,80,000 के आसपास थी। लगभग 2 लाख की मुस्लिम आबादी है यहां पर। मिर्जापुर में पिछड़ों में कुर्मी के बाद सबसे ज्यादा बिंद मतदाता हैं, करीब 1,40,000 बिंद मतदाता हैं। तो एक तरफ दोस्तों anupriyapatel हैं जो कि, अ, एनडीए के साथ चुनाव लड़ रही हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़ रही हैं, दो बार चुनाव जीत चुकी हैं, केंद्र में मंत्री भी हैं। और एक तरफ samajwadi party के बिंद हैं जो कि जिनको प्रत्याशी बनाया गया है अखिलेश यादव की तरफ से, samajwadi party की तरफ से भरोसा जताया गया है। अब तीसरा नाम यहां पर आता है, आ, कमेरावादी की तरफ से, अपना दल कमेरावादी की तरफ से, कि क्या अब pallavi patel यहां से किसको चुनाव उत-, में उतारती हैं। कोई हैवी वेट प्रत्याशी अगर यहां से चुनाव लड़ जाता है मिर्जापुर से, तो मिर्जापुर की सीट पर चुनाव, चुनावी गणित बहुत ज्यादा रोचक होता दिखाई देगा, समीकरण पूरी तरह से बदलते दिखाई देंगे। और एक और बहुत बड़ा फैक्टर है दोस्तों uttar pradesh की राजनीति में, वो है बीएसपी यानी कि मायावती। मायावती मिर्जापुर से किसको प्रत्याशी बनाती हैं, किसको लड़ाती हैं, ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। uttar pradesh में congress पार्टी और samajwadi party एक साथ लड़ रही है और इंडिया गठबंधन में ही पल्लवी पटेल भी हैं। लेकिन akhilesh yadav का ये बयान जो उन्होंने दिया है कि 22 में गठबंधन था, 24 में नहीं है, ये कहां जाकर अब इस, इसका अंत होगा, इस, इस बहस का अंत होगा, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। लेकिन इन सब के बीच में पूर्वांचल की राजनीति में मिर्जापुर की सीट बहुत अहम मानी जा रही है दोस्तों। बहुत शुक्रिया।